आयुष्मान खुराना की film Chandigarh Kare Aashiqui कई लोगों को टच कर गई, स्पेशली उन लोगों को जो ट्रांस है। और अब इस film पर इंडस्ट्री की पहली ट्रांस आर्टिस्ट ने रिएक्ट किया है। मैं बात कर रही हूँ Bobby Darling की। जी हाँ, एक टाइम पर Bobby Darling इंडस्ट्री में काफ़ी एक्टिव थी, लेकिन पिछले कुछ समय से एकदम गायब सी हो गई। इसके पीछे Bobby Darling का अपना एक दर्द है, एक दुख भरी कहानी है। Bobby Darling जिस वक्त इंडस्ट्री में सक्सेसफुल हो गई थी, तभी उनकी ज़िंदगी में एक आदमी आया और Bobby Darling को भी लगा कि ये आदमी उसे ज़िंदगी की सभी खुशियाँ देगा। यही कारण है कि Bobby Darling ने उस टाइम अपने करियर को छोड़कर उस आदमी को चुना और उसके साथ सेटल हो गई। शादी के बाद उस आदमी ने अपना असली रंग दिखाया। Bobby Darling को ना सिर्फ मारा पीटा, बल्कि उनकी प्रॉपर्टी भी हथियाने की कोशिश की और उनका पैसा भी ऐंठ लिया, यानी कि बुरी तरीके से धोखा हुआ Bobby Darling के साथ। इतने सालों से Bobby Darling ने जो कुछ कमाया था वो सब कुछ चला गया और उसके बाद किस्मत ने भी उनके साथ छल किया, उन्हें पैरालिटिक अटैक आ गया, जिस कारण वो बीमार रही। सात सालों तक Bobby Darling बिना काम के रही और वो कहती हैं कि इस दौरान इंडस्ट्री से एक काम तक उनके पास नहीं आया, लेकिन अब वो एक्टिव है और काम के लिए तैयार है। Bobby Darling ने लंबे समय बाद अपने सोशल मीडिया हैंडल पर एक पोस्ट करते हुए कहा कि काफ़ी समय बाद मैं थिएटर में गई, Chandigarh Kare Aashiqui ये film मैंने देखी, ये film दिल को छू गई। Bobby Darling को ये film काफ़ी पसंद आई और उन्होंने ये तक कह दिया कि उनकी ज़िंदगी भी स्ट्रगल से भरी रही है। हम सब जानते हैं कि एक टाइम पर वो आदमी हुआ करती थी, पंकज शर्मा उनका नाम था। उसके बाद उन्होंने अपना सेक्स चेंज करवाया और बन गई Bobby Darling उर्फ पाखी शर्मा। इनिशियली उन्होंने बार डांसर का भी काम किया, इंडस्ट्री में लंबे समय तक काम किया, जिसके बाद थोड़ा बहुत नाम बना पाई, लेकिन उसके बाद एक आदमी आया और उसने सब कुछ छीन लिया। कहानी पर film तो बननी चाहिए, लेकिन Bobby Darling चाहती है कि अगर उनकी लाइफ पर कोई film बनती है तो उसमें आयुष्मान खुराना ही काम करना चाहिए। लंबे समय बाद इस film के साथ ही Bobby Darling भी इंडस्ट्री में एक्टिव हो गए हैं और जल्द ही काम पे लौटने के लिए तैयार है।